पिटाई कांड की जांच केजरीवाल की फैमिली तक आज। आम आदमी पार्टी का बवाल, मालीवाल वर्सेस हुआ केजरीवाल। केजरीवाल के माता पिता से होंगे सवाल, बयान लाएंगे सियासी उबाल। आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद swati maliwal से मारपीट के मामले में दिल्ली पुलिस की जांच की आंच अब केजरीवाल के परिवार तक पहुंच गई है। पहले सूचना मिली थी कि इस पूरे मामले में आज दिल्ली पुलिस अरविंद केजरीवाल के माता पिता से पूछताछ करेगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार आज पुलिस केजरीवाल के माता पिता से पूछताछ नहीं करेगी। इससे पहले केजरीवाल घर पर दिल्ली पुलिस का इंतजार कर रहे थे। इस बीच मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर सीएम आवास की तस्वीरें शेयर की, जिसमें वो अपने पिता का हाथ थामे दिख रहे हैं। वहीं उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल की मां का हाथ थामे नजर आ रही हैं। पूछताछ के मद्देनजर अरविंद केजरीवाल सीएम आवास पर रुके हुए थे और पुलिस का इंतजार कर रहे थे। अरविंद केजरीवाल ने लिखा, मैंने अपने माता पिता और पत्नी के साथ पुलिस का इंतजार कर रहा हूं। कल पुलिस ने फोन कर मेरे माता पिता से पूछताछ के लिए टाइम मांगा था, लेकिन वो आएंगे या नहीं इसका उन्होंने कोई जानकारी नहीं दी। बता दें कि आज 23 मई को दिल्ली में लोकसभा चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। swati maliwal के साथ हुई मारपीट पर 10 दिनों तक खामोश रहने के बाद आखिर cm kejriwal ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। एक इंटरव्यू में केजरीवाल ने कहा है कि स्वाति के साथ मारपीट की घटना उनके सामने नहीं हुई। इस पूरे मामले के दो पहलू हैं। पुलिस को इसकी निष्पक्ष जांच करनी चाहिए और न्याय होना चाहिए। केजरीवाल ने कहा कि मामला फिलहाल कोर्ट में है, इसलिए वे इस पर कुछ ज्यादा नहीं बोलना चाहते। वहीं सांसद swati maliwal ने मजिस्ट्रेट के सामने अपना बयान दर्ज कराते हुए उन्होंने कहा था कि 13 मई को वे मुख्यमंत्री आवास गई थी, तब अरविंद केजरीवाल, उनकी पत्नी और माता पिता ब्रेकफास्ट कर रहे थे। स्वाति ने सभी को गुड मॉर्निंग कहा और इसके बाद वे डाइनिंग हॉल में आ गई। यहां उनकी वैभव से बहस हुई। इसके बाद उनसे मारपीट भी की गई। वैभव कुमार इस समय पुलिस की हिरासत में हैं और आज वैभव की पुलिस रिमांड खत्म हो रही है। उन्हें तीस हजारी कोर्ट में पेश किया जाएगा। बता दें कि swati maliwal ने पिछले दिनों एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा था कि मेरी कंप्लेंट फाइल करते ही नेताओं और वॉलंटियर की पूरी आर्मी मेरे पीछे लगाई गई। मुझे बीजेपी का एजेंट बुलाया गया, मेरा चरित्र हनन कराया गया, काट पीट के वीडियो तक लीक की गई, मेरी विक्टिम शेमिंग करी गई, आरोपी के साथ घूमे, उसको क्राइम सीन पे दोबारा आने दिया और सबूत से छेड़छाड़ करी, आरोपी के लिए खुद सड़क पर उतर गए। और अब मुख्यमंत्री साहब, जिनके ड्राइंग रूम में मुझे पीटा गया, वे कह रहे हैं कि उन्हें इस मामले में निष्पक्ष जांच चाहिए। इससे बड़ी विडंबना क्या ही होगी। मैं इसे नहीं मानती। कथनी और करनी एक समान होनी चाहिए। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए news1india.